बूर मॉर्निंग शुडेंट मैं डॉक्टर अमधिस कट्यार महसित्ता देवी देपार्टमेंट अफिजिक्स के अंतरगत आज मैं उनको फिजिस के अंतरगत टॉपिक है न्यूटन फर्स्ट लाव मोसन इसके बारे में बताएंगे सबसे पहले इसका स्टेटमेंट क्या है इसके बारे मताएंगे न्यूटन ने ये बताए था यदि कोई बस तो अपने स्थान पर रुकी हुही है तो रुकी रहेगी और अग्वसः थी दूसरा यह है अगर एक सांज बेख से चल लएए तो से चलती रहेगी उसके बेख में परिवर्तन नहीं होगा ठीके इसको इसलिए इसका नाम है को कहते हैं लाख इनियर्शिया यह जड़ तो का नियम भी कहते हैं पिछले वीडियो में हमने बताया था कि इनियर्शिया ओफ रिष्ट के अपनी बुक में बताया था कि आईसे न्यूटन जो थे वो सास्त्री भी थे घड़तक भी थी और फजिक्स के बारे में भी जानकारते उन्होंने बताया था कि इसके अंतरगत कोई बस्तु गत्सील है तो गत्सील ही रहेगी जब तक कि उसे रोकने के लिए कोई बल ना लगा था कर यह जाए कि यदि किसी बस्तु को मुषण मिल गया तो वह बस्तु लगातार चलती रहेगी उसे रोकनाई शक्ते हैं जब तक उसपर बल ना लगाएं बल लगाने के पर चाहिए वह बस तो रुकेगी तब तक लो करते रहेगी तो यहां पर इसको कहते है इनर्षिया और मोसन यहां पर किया है गति का जला तो यहां पर बश्टो लगातार मोसन कर रही है इसके अंतरकर पहला एक जामपिल कि अचानक गाड़ी के रुकने से यातरी आये की और जुग जाता है देखिए जब भी कोई बाहण चला है और उस बाहण में एक समान स्पीड है, यानि एक समान ब्रेक से चला है, अगर उसकी स्पीड 30 किलोमेटर पर आवर की है, उस स्पीड से चला है, और अग समान उसमें ब्रेक लगा दी जाए, जब उसमें ब्रेक लगाते हैं, तो ब्रेक लगाने से समय होता चाहिए, कि जो उसमें बैठे हो पैस मनुस्री जो है वो गतिमान वस्ता में जबकि बस इसके हम सवार है वो कैसी है वो रेश्ट वस्ता में राप्त हो गई इसलिए क्या हो जाएगा जिसके कि आए की और हो जुग जाएगा ठीक है दूसरा ग्यांपिल क्या है जब डौड़ का हुआ गोड़ा अचानक रुखता ह थे रहे तो सवार आगे की और जुक जाते अब देखिए की घोड़े को हम चला रहे हैं चलाते समय क्या होइगा वो यह समान बेख से गष्याइं हमको क्या है अगर हम क् Pacific की और जुगेंगी निदि तो उसमें क्या हो जाएगा तुरंट गिर याएए अपने भार को मैंटन करना पड़ेगा अगर मेंटेन नहीं क्योंकि गैपटी का प्रभाव रहेगा अगर हम मुड़ेंगे नित्या होगा अब समाथ नीचे की और तुरंग जिर जाएंगे ठीक है तिसरा क्या है ट्रेन से बाहर की और खूदना अब देखिए कोई ट्रेन चल लए है वो एक समान ब देंगे उस समय क्या हो जाएगा क्योंकि हमारी जो मनुस्टे जो है उसकी बाडी जो है वो रिष्ट अबस्ता में एक दम गत्तिक वन अबस्ता में जाएगी तो बहार गिरने पर क्या हो जाएगा उसको चोट लग जाएगे तिसरा चौतरा दोलना नत्व समतल पर गिरती समय क्या होता है वो बस्तु अपने एक समानदेख से गत्सील रहेगी उसे रोकने के लिए बीच में क्या करना पड़ेगा कोई सपोर्ट देना पड़ेगी आनिका उस बस्तु को रोक नहीं सकते ठीक है कहने का दाथ पर यह है कि आज हम नहीं को बताया इनर्सिया बोसन के इस पराबर में कैसे बस्तु गसील है और गसील बस्तु को रोकने के लिए बल को लगाना पड़ेगा इसकी अच्रिक हमने यहां पर बताया इनर्सिया और रेश्ट इनर्सिया बोसन इन दोनों से हमें प्राप्ट क्या प्रत्व हुआ न्यूटन के प्रत्व नियम से बल की प्रिभासा प्राप्त वही ही क्या हुआ बल की डेफनीसन प्राप्ती, अब बल की डेफनीसन क्या है? f बराबर ma ये क्या है? ये है न्यूटन का फॉर्टॉला अगर हम यहां से a निखालेंगे, तो a प्राबर क्या हो जायेगा? F upon N यानि क्या हुआ A परावर F upon इससे यह चीक लिए और हो गई साथ में एक समान बेग से गसील है यानि क्या हुआ B क्या हुआ constant क्योंकि एक समान बेग से गसील है इसका मतलब क्या है अगर इसका हम आप गलन कलने डिफ्रेंसेशन करने तो क्या हो जाएगा, इसका मान क्या हो जाएगा, जीरो, इस से एक समान बेग से गसील है, तो उसका बेग कैसा हो जाएगा, और जब बेग कॉंस्टेंट होगा, तो इसका अपकलंग करेंगे, तो हमें तौर्ण पराप होगा, और एक समान बेग का जो तर्ण होता है, वो सु आप कहा गया है कि यहां पर बेग को परिवर्थित करें जब बेग को परिवर्थित करें तब यहां पर बेग परिवर्थित नहीं हुआ तो अधिक लगाना पड़ेगा अगर दरगमान कम है तो बलकम लगाना पड़ेगा आज की वीडियो में से इतना ही आगे फिर कंटिन्यू करेंगे धन्यवाद